Hey guys, welcome to psych Awareness. I hope आप सब अच्छे होंगे। Today we will discuss nimhans vacancy. काफ़ी बिग अपॉर्चुनिटी है, मल्टीपल सब्जेक्ट्स में वैकेंसी निकली है, तो video में एंड तक बने रहना जिससे सारी डिटेल आपको मिल जाए, कैसे अप्लाई करना है, क्या लास्ट डेट है, कहाँ फॉर्म भेजना है और कैसा इसका एग्जाम होने वाला है। तो सबकी आज बात करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं हमारा आज का ये video. अब इसका इसका एडवर्टाइजमेंट देखते हैं। तो वैकेंसी निकली आपकी nimhans benglore से, जिसमें मल्टीपल पोस्टर्स आपकी आई हैं। देखते हैं कौन कौन सी पोस्ट हैं। पहली पोस्ट है psychiatric social worker, clinical psychologist, junior scientific officer, yoga therapist, field information officer, data manager, follow up counsellor, psychologist, social worker, cohort manager, office assistant and research associate. तो ट्वेल्व टाइप्स ऑफ वैकेंसीज में आई है। तो देखते हैं क्या क्वालिफिकेशन है किस वैकेंसी के लिए। और बात करते हैं लास्ट डेट की। इसकी लास्ट डेट जो है इसकी पंद्रह अक्टूबर इसकी लास्ट डेट है फॉर्म भेजने की। आपको ऑफलाइन इसका फॉर्म भेजना है और फीस भी इस, लेकिन इसमें फ़ीस ऑनलाइन है। तो बताऊंगा अभी कैसे इसमें अप्लाई करना है आपको और कैसे ऑफलाइन अप्लाई करना है, कैसे ऑनलाइन फ़ीस अप्लाई करनी है। तो जो पहली वैकेंसी वो है आपकी साइकेट्रिक सोशल वर्कर की, जिसमें बाईस पोस्ट हैं। एस टी की दो हैं, एस टी की एस सी तीन, ओ बी सी की सात पोस्ट है, ई डब्ल्यू एस की तीन और, और जनरल की इसमें सात पोस्ट है। बात करता हूँ एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो फर्स्ट और सेकंड क्लास मास्टर डिग्री मांगी है इसमें in social work from a recognise university, और साथ में आपने फर्स्ट एंड सेकंड क्लास का एम फिल करा हो साइकेट्रिक एंड सोशल वर्क में, तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। First and second class master degree in social work and first और second class in M Phil in psychiatric social work from a recognise university. Yes, upper age limit जो है थर्टी फाइव ईयर्स की लास्ट एज है। लेवल सिक्स की ये पोस्ट है। थर्टी फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड इसमें सैलरी है। जो सारी पोस्ट है ये कॉन्ट्रैक्ट पर है, टू दो से तीन साल के आप कॉन्ट्रैक्ट में इसमें रखेंगे। उसके बाद आपका अगर परफॉर्मेंस सेटिस्फाई होगा तो आपकी ड्यूटी आपको आपको आगे बढ़ा देंगे। बट ये समझिए कि ये परमानेंट पोस्ट ही है, आगे इसमें आपका बढ़ जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट पे नहीं है, लिखा कॉन्ट्रैक्ट है बट ये परमानेंट ही होगी। आगे दो, दो या तीन साल के बाद आपको परमानेंट कर देंगे। सेकंड जो पोस्ट है वो है इसमें क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की, इसमें थर्टीन वैकेंसी है। अब एजुकेशन क्वालिफिकेशन इसमें है आपका फर्स्ट या सेकंड क्लास एम ए या M S C degree in psychology और साथ में M Phil in mental health and social psychology या फिर M Phil in clinical psychology आपके पास हो तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। थर्टी फाइव ईयर्स इसमें लास्ट एज है और ये भी लेवल सिक्स की पोस्ट है। जो नेक्स्ट वैकेंसी की बात करते हैं वो है आपके जूनियर साइंटिफिक ऑफिसर, इसमें एक पोस्ट है एम एस सी इन बायोकेमिस्ट्री मांगा है। उसके बाद है जूनियर साइंटिफिक ऑफिसर जिसमें वन पोस्ट है, मास्टर डिग्री मांगा है आपसे पब्लिक हेल्थ में या एम एस सी बायोस्टैटिक में हो आपकी, तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद है आपकी जूनियर साइंटिफिक ऑफिसर योगा की एक पोस्ट है, एम एस सी इन योगा मांगा है आपसे इसमें, तो इसमें आप अप्लाई कर पाएंगे। और साथ में इसमें वन ईयर का एक्सपीरियंस भी मांगा है इस पोस्ट के लिए। उसके बाद है आपकी junior scientific officer under human brain, तो इसमें M S C in biological science मांगी है आपसे, या फिर आपने बी ई बायोटेक करा हो और साथ में आपका दो साल का एक्सपीरियंस हो तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद जो पोस्ट है आपकी वो है इसमें जूनियर साइंटिफिक ऑफिसर, जिसमें एक पोस्ट है एम एस सी इन बायोकेमिस्ट्री आपके पास है तो अप्लाई कर पाएंगे, साथ में दो साल का एक्सपीरियंस मांगा है बायोकेमिस्ट्री लैब में। उसके बाद जो पोस्ट है वो है आपकी जूनियर साइंटिफिक ऑफिसर, जिसमें भी एक पोस्ट है जनरल की और इसमें पोस्ट ग्रेजुएशन मांगा है आपसे एम एस सी, एम टेक या फिर एम बी बी एस और साथ में तीन साल का आपके पास एक्सपीरियंस हो।
उसके बाद जो है आपकी वैकेंसी वो है yoga therapist की, इसमें एक पोस्ट है, 3 ईयर बीएससी इन योगा या फिर ग्रेजुएशन करा हो आपने विद 1 ईयर डिप्लोमा हो आपके पास योगा का, तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। 1 ईयर का इसमें एक्सपीरियंस है टीचिंग एंड रिसर्च का योगा में। उसके बाद जो वैकेंसी आपकी वैकेंसी नंबर फिफ्थ वो है फील्ड इंफॉर्मेशन ऑफिसर, इसमें भी एक वैकेंसी है, जिसमें post graduate qualification in social science, एक पोस्ट है इसमें ओबीसी की, आपने पीजी करा हो सोशल साइंस में। सोशल साइंस में आपके आता है sociology, social work, psychology, economics और बहुत सारे सब्जेक्ट इसमें आते हैं, तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। इसमें कोई एक्सपीरियंस नहीं है। लेवल 40 साल इसमें लास्ट एज है, इसमें एज बढ़ा दी है, 40 साल कर दी है, बाकी में 35 साल थी। सैलरी 27,500 पर मंथ है और बाकी वो आपको जो पीरियड है 2 या 3 साल का है। उसके बाद आपका सेटिस्फैक्शन, अगर आपका परफॉर्मेंस सेटिस्फाई रहेगा तो आपको ये ड्यूटी बढ़ा देंगे। एक पोस्ट है साइकोलॉजी, सोशोलॉजी या फिर सोशल वर्क, अगर आपने पीजी करा है तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद जो आपकी अगली पोस्ट है वो है आपकी फील्ड इन्फॉर्मेशन बता दिया मैंने आपको, डाटा मैनेजर, ठीक है, yoga therapist बता दिया आपको मैंने, फील्ड इंफॉर्मेशन ऑफिसर ये बता दिया आपको मैंने, एक पोस्ट है इसमें ओबीसी साइकोलॉजी वाले इसमें अप्लाई कर पाएंगे, ओबीसी के लिए पोस्ट है। फिर आपकी सिक्स पोस्ट डाटा मैनेजर की, जिसमें मांगा है, जिसमें दो पोस्ट है, एक ओबीसी की एक जनरल की। इसमें आपसे मांगा है एमएससी इन बायोस्टैटिक या फिर एमसीए फ्रॉम रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी आपके पास होना चाहिए। साथ में आपको नॉलेज होनी चाहिए रिसर्च टूल्स वगैरह की, एक्सेल वगैरह, एसपीएसएस की, और 40 साल इसमें लास्ट एज है। उसके बाद आपकी वैकेंसी है फॉलो अप काउंसलर की, 3 पोस्ट है, एक जनरल की, एक एससी की और एक एसटी की। डिग्री इन सोशल साइंस, अपने डिग्री बीए कराओ या बीएससी करी हो सोशल साइंस में, sociology, social work, psychology, economics, किसी में भी आपने करी हो तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे फॉलो अप काउंसलर के लिए। इसमें जो एज है वो 30 साल लास्ट एज है और सैलरी 23,000 इसमें पर मंथ रहेगी। तो फॉलो अप काउंसलर के अगर आपने बीए साइकोलॉजी भी करा है या बीए इकोनॉमिक्स जो भी करा है आपने, तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद आती है आपकी साइकोलॉजिस्ट की पोस्ट है, जिसमें 2 पोस्ट है, एक ओबीसी की, एक ईडब्ल्यूएस की। इसमें मांगा है आपसे एमएससी, एमएससी इन साइकोलॉजी मांगा है आपसे, और जो एज रहेगी लास्ट वो 30 साल रहेगी और 25,000 इसमें सैलरी है आपकी। उसके बाद देखते हैं, उसके बाद वैकेंसी आपकी सोशल वर्कर की, जिसमें 3 पोस्ट हैं, 2 जनरल की और एक ओबीसी की इसमें पोस्ट रखी है इन्होंने, जिसमें आपसे मांगा है एमए इन सोशल वर्क या फिर एमएसडब्ल्यू आपके पास हो तो अप्लाई कर पाएंगे। लास्ट एज है इसमें आपकी 35 साल और सैलरी इसमें मिलेगी आपकी 25,300 रुपये पर मंथ इसमें सैलरी है। उसके बाद आपकी कोहर्ट मैनेजर की एक पोस्ट है, अगर आपने एम फिल करा हो क्लिनिकल साइकोलॉजी में या फिर सोशल वर्क में तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद जो पोस्ट है 11 नंबर की वो है आपकी ऑफिस असिस्टेंट की पोस्ट। अगर आपने कोई भी डिग्री करी है किसी भी इंस्टीट्यूट से तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। 30 साल इसकी लास्ट एज है और 23,000 पर मंथ इसमें सैलरी मिली है आपको। उसके बाद लास्ट पोस्ट है आपकी रिसर्च एसोसिएट की, जिसमें एक पोस्ट है, जिसमें आपसे मांगा है PG degree in MSc in chemistry, MSc in pharmaceutical, MSc in nuclear medicine और एम फार्मा इन रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी। इसमें से अगर आपने कुछ भी करा तो अप्लाई कर पाएंगे। साथ में आपके पास पीएचडी भी होनी चाहिए। लास्ट एज इसमें 40 साल है और ये लेवल सबसे बड़ी पोस्ट है, ये लेवल 11 की पोस्ट है, 67,700 रुपये इसमें सैलरी है। तो ये सारी सारी पोस्ट 12 टाइप्स आपकी पोस्ट मैंने आपको बता दी है।
उसके बाद अप्लाई कैसे करना है वो बात कर लेते हैं। ये इनका आपको सारे अपने डॉक्यूमेंट जितने एकेडमिक क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, जितने एक्सपीरियंस मांगा है उसके सर्टिफिकेट, इस सब आपको अटैच करके भेजना है। अब फीस जो लगेगी आपकी पाँच सौ नब्बे रुपये इंक्लूडिंग eighteen percent G S T के साथ फ़ीस है आपकी जनरल, ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस की, और two ninety five plus eighteen percent G S T के साथ एस सी एस टी की इसमें फ़ीस पड़ने वाली है आपको, ठीक है। फ़ीस आपको इसमें ऑनलाइन पे करनी है, फ़ीस ऑफलाइन पे नहीं करनी है। अब देखते हैं कैसे पे करनी है। अगर आप एक से ज़्यादा फॉर्म भरते हैं, एक से ज़्यादा वैकेंसी के लिए फॉर्म भरते हैं, तो आपको अलग-अलग फॉर्म भेजने पड़ेंगे और आपको अलग-अलग फ़ीस इसमें सबमिट करनी पड़ेगी, ठीक है। अगर, अगर, अगर आप एक से ज़्यादा फॉर्म के लिए अप्लाई करते हैं तो, एक से ज़्यादा वैकेंसी के लिए अप्लाई करते हैं तो, और आपको एज रिलैक्सेशन वही मिलेगा जैसे सेंट्रल का जो है ई डब्ल्यू एस या O B C S C S T का जो सेंट्रल देती है वही इसमें आपको मिलेगा। बाकी लास्ट डेट जो है इसकी पंद्रह अक्टूबर है। पंद्रह अक्टूबर से पहले आपको फॉर्म भेजना है। देखते हैं अप्लाई कैसे करना है, चेक कर लेते हैं एक बार। ये रहा इसका online, click the paste और द ब्राउज़र द लिंक. यहाँ से आपको फ़ीस जमा करनी है ऑनलाइन। यहाँ से आप क्लिक करेंगे तो ऑनलाइन फ़ीस के पोर्टल में आप पहुँच जाएंगे। तो आपको इसका जो, इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है मैं आपको डिस्क्रिप्शन प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से आप अप्लाई कर लेना। और यहाँ से आप, आप अपना ऑनलाइन फ़ीस, फ़ीस आप अपने ऑनलाइन यहाँ से पे कर सकते हैं। आप इसे प्रोसीड करेंगे तो आगे फॉर्म खुल जाएगा। देखिए ये आपको खुल गया है। यहाँ से आप अपना सेलेक्ट कैटेगरी का देखें कि आप किस पोस्ट के लिए भर रहे हैं, ये आप किसके लिए फ़ीस जमा कर रहे हैं। आप फ़ीस जमा कर रहे हैं वो उसमें रख देना, आप फ़ीस जमा कर रहे हैं इसमें आप एप्लीकेशन फ़ी कहाँ पर है, एप्लीकेशन फॉर एम्प्लॉयमेंट, इसके लिए आप फॉर्म कर रहे हैं। ये खुल गया देखो आपको फॉर्म। यहाँ पर अपना नाम डाल देना, अपने father name, date of birth, address, mobile number, email address, किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं यहाँ पर वो डाल देना। यहाँ कैटेगरी आ जाएगी आपकी, क्वालिफिकेशन क्या है आपकी, और एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर आपकी आ जाएगी। तो आपकी general, S C, S, general, O B C और ई डब्ल्यू एस की पाँच सौ नब्बे रुपये है और एस सी एस टी दो सौ पचानवे रुपये इसमें फ़ीस है। उसके बाद आप फ़ीस जमा करने के बाद इसका ऑफलाइन फॉर्म भरेंगे और ऑफलाइन फॉर्म भरने के बाद आप उसे इस एड्रेस से भेजेंगे। मैं आपको एड्रेस बताता हूँ, इसका एड्रेस कहाँ पर है, किस एड्रेस पर आपको इसको भेजना है। एक मिनट, वेबसाइट डाउन हो गई है इसकी। ये इसका आपका ये एड्रेस रहा है जिसमें आपको ऑफलाइन ही फॉर्म भेजना है। इसका एड्रेस है the registrar nimhans P B number two nine double zero how Hosur road Bengaluru five six double zero two nine. इस पर आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म भेजना है। ये पूरा पी डी एफ मैं आपको डिस्क्रिप्शन प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहाँ से इसे अच्छे से रीड कर लेना एक बार। और इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन प्रोवाइड कर लूँगा, उससे भी एक बार आप अच्छे से रीड कर लेना। और ऑनलाइन फ़ीस हटा के जो आपको चलान की नंबर या जो भी ट्रांजेक्शन नंबर होगा वो आप अपने ऑफलाइन फॉर्म में भरेंगे। उसके बाद पंद्रह अक्टूबर से पहले पहले आप इसे सबमिट कर देना। बाकी इन्होंने इसका क्या एग्ज़ाम सिलेबस, इसका डायरेक्ट एग्ज़ाम होना है और स्किल टेस्ट होना है, कोई इसमें इंटरव्यू नहीं है। बाकी कैसा एग्ज़ाम होगा, क्या स्किल टेस्ट होगा, इसके बारे में इन्होंने कोई अपडेट अभी नहीं दी है। जैसे कोई अपडेट आएगी मैं आपको उसके ऊपर video ला दूंगा। बाकी अगर एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए आप फॉर्म भरते हैं तो आपको अलग-अलग फ़ीस सबमिट करनी पड़ेगी और आपको अलग-अलग एप्लीकेशन फॉर्म इसमें भेजने पड़ेंगे। बाकी अगर कोई क्वेरी आपकी रहती है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। बाकी जल्द मिलते हैं अगली video में। Video को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। जल्द मिलते हैं अगली video में। Thank you.